हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Ajij math Teaching में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम मीटर को फीट में चेंज करने वाले हैं और मीटर को सेंटीमीटर में। जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर लिखा है कि जो 10 मीटर होता है इसमें कितना फीट आएगा, इसको हम कैसे निकालें, और 10 मीटर में कितने सेंटीमीटर होंगे इसको हम कैसे फाइंड करें, इसी को मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए बनाता रहता हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कि जो एक मीटर होता है उसमें कितने फीट होते हैं, और उसके भी पहले पता होना चाहिए कि जो एक मीटर होता है उसमें कितने इंच होते हैं। ठीक, उसके जैसे हम पता कर सकते हैं। तो देखो एक मीटर बराबर क्या होता है, एक मीटर को देखो दोस्तों हम शॉर्टकट में एम से भी लिख सकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो एक मीटर बराबर क्या होता है, रियल में उनतालीस दशमलव तीन सात क्या होता है, इंच होती है। ठीक, या फिर इसको हम चालीस इंच भी बोल सकते हैं। ये हो गया। अब एक फीट में क्या होता है, बारह इंच होता है, ये तो फिक्स है। तो हम जो उनतालीस दशमलव तीन सात इंच को पहले इसको हम क्या करेंगे, फीट में चेंज करेंगे। तो कैसे चेंज करेंगे, एक फीट में क्या होता है बारह इंच, तो क्या करेंगे बारह से डिवाइड कर देंगे, उनतालीस दशमलव तीन सात इंच में बारह से डिवाइड कर देंगे। ठीक, तो आपका क्या हो जाएगा, फीट में चेंज हो जाएगा। जब डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, तीन दशमलव दो आठ फीट आ जाएगा। ठीक है, और डिवाइड करके देख लेना मोबाइल के कैलकुलेटर में इतना ही आएगा। ठीक, अगर हम चालीस इंच की बात करेंगे तो इस, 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 इस हिसाब से कितना आएगा, क्या करेंगे चालीस में बारह का जब डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन दशमलव तीन तीन फीट। ठीक है, इतना आएगा फीट। ये हो गया हमारा कितना, एक मीटर में, कि एक मीटर में इतने इतने फीट होते हैं। अब हमें क्या करना है दोस्तों इस वीडियो में कि हमें दस मीटर को और फीट में चेंज करना है। तो हम कैसे चेंज करेंगे, तो एक मीटर बराबर तीन दशमलव दो आठ फीट, तो दस मीटर बराबर क्या हो जाएगा, क्या करेंगे दस मीटर बराबर दस गुणे एक फीट का इसमें जो जितने एक मीटर में जितने फीट आ रहे हैं उसका मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि गुणा कर देंगे। तो क्या होगा, दस गुणे तीन दशमलव दो आठ में जब गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, दशमलव हमारा घसक जाएगा, हो जाएगा बत्तीस दशमलव आठ फीट हो जाएगी। ठीक है, ये हिसाब से बत्तीस दशमलव आठ फीट यानी कि दस मीटर में क्या हो जाएगा, बत्तीस दशमलव आठ फीट हो जाएगी। ठीक, अगर हम बात करेंगे तीन दशमलव तीन फीट के हिसाब से तो कितना होगा, तो इसमें जब दस का गुणा करेंगे तीन दशमलव तीन तीन फीट में वाले में तो कितना हो जाएगा, ये हो गया हमारा, जब करेंगे क्या हो जाएगा, तैंतीस दशमलव तीन तीन फीट हो जाएगा। किस किस हिसाब से, जब हमारा जो एक मीटर में चालीस इंच हो जिसमें कि तीन दशमलव तीन तीन फीट होती है। तो ये हो गया दोस्तों हमारा मीटर को हमने फीट में चेंज कर लिया। तो अगर हम सेंटीमीटर को चेंज करना चाहते हैं कि एक सेंटीमीटर एक मीटर में कितना सेंटीमीटर और दस मीटर में कितना सेंटीमीटर, तो इसको हम कैसे करेंगे, तो ध्यान से देखिए।
कि देखो एक मीटर बराबर क्या होता है, सौ सेंटीमीटर होता है, यानी कि सौ सेमी, ठीक है। सेंटीमीटर को शॉर्टकट में सीएम से लिखते हैं, ठीक। तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, तो दस, दस मीटर बराबर क्या हो जाएगा, तो क्या करेंगे दस गुणे सौ सेंटीमीटर, जब गुणा करेंगे सौ में दस से तो क्या हो जाएगा, एक हज़ार हो जाएगा। तो यानी कि क्या हो जाएगा, दस मीटर बराबर एक हज़ार सेंटीमीटर हो जाएगा। ये हो गया हमारा आंसर। तो यही है दोस्तों इस वीडियो में कि जो एक, एक मीटर बराबर कितना हो गया, तो दस मीटर बराबर इतना फीट और इतना सेंटीमीटर होती है। I hope दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आएगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पहली बार सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।